श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिव भक्ति मार्ग में। आज की वीडियो में खरमास से जुड़ी कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बातें आप लोग के साथ में शेयर करूंगी, क्योंकि माघ का महीना चल रहा है, अगहन का महीना चल रहा है और इस माह में हमें किस देवी देवता का पूजन अर्चन करना चाहिए और किन बातों का हमें बहुत ही विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए इस माह के अंतर्गत, क्योंकि इस माह में खरमास का भी प्रारंभ हो जाता है। तो आप सभी के ढेरों कमेंट्स भी आ रहे थे, दीदी इस बीच क्या नया घर हमें लेना चाहिए, बदलना चाहिए या नहीं बदलना चाहिए, या हम रेंट के मकान में रहते हैं तो हम दूसरे घर में शिफ्ट कर सकते हैं क्या, या फिर कुछ जो नवविवाहिता जो लड़कियां हैं वह अपने ससुराल से मायके या फिर मायके से ससुराल जाना चाहती हैं तो उन्हें जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, और खरमास कब से कब तक है, और साथ ही साथ खरमास से जुड़ी कुछ बहुत ही विशेष जानकारियां आप लोग के साथ में शेयर करूंगी। तो वीडियो ध्यानपूर्वक सुनिएगा। वीडियो यदि अच्छा लग जाता है तो लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा इस तरह के और पूजा पाठ संबंधी वीडियो देखने के लिए। तो चलिए हम वीडियो को प्रारंभ करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, माघ और अगहन का महीना चल रहा है और यदि आपको पता हो तो श्री कृष्ण ने स्वयं भागवत गीता में बतलाया है कि महीनों में मैं अगहन मास हूँ और वृक्षों में मैं पीपल वृक्ष हूँ। तो ऐसे में जो अगहन का महीना है वह पूर्ण रूप से समर्पित है श्री कृष्ण को। जिस तरह से कार्तिक माह में हमने स्नान किया, दान किया, कुछ लोगों ने सुबह उठ के ब्रह्म मुहूर्त में कार्तिक स्नान करा है, उसी तरह से विशेष महिमा मानी जाती है माघ शीश के महीने की। माघ शीश में कुछ लोग गुरुवार का जो व्रत होता है, महालक्ष्मी व्रत, वो भी करते हैं। उसका वीडियो नहीं देखा हो तो चैनल पर एक बार जरूर देखिएगा। माघ शीश को अगहन मास भी बोला जाता है। तो इसके संबंध में जैसे कि आप सभी जानते होंगे, सावन में जो सोमवार पड़ते हैं, जैसे कि चार सोमवार पड़ते हैं तो चार, चार सोमवार का हम व्रत करते हैं, तो उसी तरह माघ शीश के महीने में गुरुवार का जो व्रत होता है वो महालक्ष्मी व्रत होता है, दुख दरिद्रता को दूर करने वाला। तो वह व्रत अवश्य रूप से प्रत्येक मनुष्य को करना ही चाहिए, क्योंकि जीवन में लक्ष्मी सभी को चाहिए। तो ऐसे में जो माघ का महीना है उसमें जो पूजन पाठ किया जाता है वह श्री कृष्ण को समर्पित होता है। तो आप कृष्ण जी के बाल स्वरूप का पूजन अर्चन कर सकते हैं और या जो भी आप श्री कृष्ण के जिस भी स्वरूप का पूजन करना चाहें आप पूजा अर्चना करें। कुछ लोग इस माह में भी सुबेरे उठ के ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करते हैं और तीस दिन के जो अध्याय होते हैं उनका पाठ करते हैं। तो देखिए, जैसा आपसे हो पाए आप करने की कोशिश करें। अब जैसा कि आप सभी जानते होंगे, जो माघ का महीना होता है यानी कि जो अगहन का महीना है, दिसंबर प्रारंभ हो चुका है, तो ठंड बहुत ही ज़्यादा अपनी चरम सीमा पे होती है। तो ऐसे में ठंड के कपड़े जिस प्रकार आप पहनते हैं उसी प्रकार ठंड के कपड़े दान करने से आपको विशेष कृपा प्राप्त होती है। अब जान लेते हैं खरमास क्या है और इसका हमारे जीवन पे क्या प्रभाव पड़ता है और इसी बीच धार्मिक कार्य बंद क्यों कर दिए जाते हैं। क्योंकि सूर्यदेव धनु और मीन राशि में जैसे ही प्रवेश करते हैं, उस राशि के जो स्वामी हैं धनु और मीन राशि के, वह है बृहस्पति देव। बृहस्पति देव का प्रभाव कम हो जाता है और जो सूर्यदेव हैं वह अपने गुरु की सेवा में लीन होने के कारण नीच की स्थिति में चले जाते हैं। तो ऐसे में जो भी धार्मिक कार्य होते हैं वह बंद कर दिए जाते हैं और साथ ही साथ जो उनके सात घोड़े हैं जिस पर सूर्यदेव सवार होते हैं उन्हें भी वह विश्राम करने के लिए छोड़ देते हैं। और खरमास का अर्थ आपको समझ में आ रहा होगा, खर मतलब गधे की सवारी और सूर्यदेव गधे पे सवार हो जाते हैं।
तो इसीलिए जो इस, उनकी गति होती है वह बहुत धीमी हो जाती है। धीमी गति होने के कारण वह पृथ्वी लोक पे पूर्ण रूप से ध्यान नहीं दे पाते हैं। तो ऐसे में जो खरमास का जो महीना होता है उस बीच धार्मिक कार्यों को बंद कर दिया जाता है, क्योंकि सूर्यदेव नीच की स्थिति में चले जाते हैं। अब ये जो टाइम पीरियड है कब तक का है, तो 16 दिसंबर से खरमास का प्रारंभ हो रहा है और 15 जनवरी तक खरमास 2024 तक रहेगा। संक्रांति के बाद ही वापस से शुभ मांगलिक कार्य शुरू होते हैं, क्योंकि देखिए सूर्यदेव जब नीच की स्थिति में चले जाते हैं तो प्रत्येक व्यक्ति के जीवन पे इसका बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। और इस वीडियो को मैं पहले आप लोग के साथ में इसीलिए शेयर कर रही हूँ कि आपकी यदि कुछ ऐसे कार्य हैं तो आप उन्हें पहले ही कर कर रखिए। कई बार हमें एक दो दिन पहले पता चलता है तो हम अपने एंड टाइम पे कार्य कुछ नहीं कर पाते हैं, तो इसीलिए आप लोग के साथ में मैं पहले वीडियो शेयर टाइम से कर देती हूँ। इसीलिए बोलती हूँ चैनल को लाइक करते हैं जब आप, तो सब्सक्राइब का बटन दबा के ऑल बटन पे क्लिक कर लिया करें, जब भी कोई पूजा पाठ की वीडियो डालूँ तो वो आपको समय से मिल पाए। तो क्या है, देखिए जब सूर्यदेव नीच में चले जाते हैं तो प्रत्येक व्यक्ति को सूर्य देवता को प्रसन्न करने के लिए, उनका लाभ पाने के लिए, क्योंकि सूर्यदेव यदि प्रबल होंगे तो आपके जीवन की आप किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं रह पाएंगे। आपको सूर्यदेव को प्रसन्न करने के लिए विशेष रूप से जल अर्पित करना ही चाहिए। और यदि आप जल अर्पित करते आ रहे हो शुरू से, तो फिर जल के अंदर एक चीज ध्यान रखिएगा, हो सके तो करने की कोशिश करिएगा, थोड़े से लाल रंग के पुष्प, आपको लाल चंदन मिल जाए तो आप वो मिला लीजिए, नहीं तो आप सिंदूर मिला लीजिए, थोड़ा सा कुमकुम या रोली जो आपको मिल जाता है वो मिला के, थोड़ा सा गुड़ मिला के सूर्यदेव को अर्घ देना शुरू करिए। आप स्वयं देखेंगे आपके जो सूर्य हैं यदि नीच की स्थिति में चल रहे हैं तो वे आपको कितना शुभ प्रभाव देंगे यदि रोजाना आप जल अर्पित करते हैं तो। और जब आप सूर्यदेव को जल अर्पित करें तो ओम घृणी सूर्याय नमः का जाप आपको जरूर करना है। और जैसा कि मैंने बताया मार्गशीर्ष माह में श्री कृष्ण यानी माधव का पूजन अर्चन किया जाता है, तो वो आपको जरूर करना है। ये तो था डेली आपके पूजन पाठ से संबंधित चीजें। अब जो कमेंट्स मेरे पास आ रहे थे वो भी ध्यान से समझिएगा। क्या इस बीच हमें कुंडली मिलान का कार्य करना चाहिए? तो देखिए खरमास में शुभ मांगलिक कार्य बंद हो जाते हैं, तो कुंडली मिलान का कार्य आपको खरमास में नहीं करना, यानी कि 16 दिसंबर से 15 जनवरी तक। इसके बाद यदि कोई शादी का मुहूर्त निकलने वाला है तो शादियां भी इस बीच नहीं होती हैं, कुंडली मिलान का कार्य नहीं होता है, सगाई नहीं होती, सभी कार्यों पर रोक लगा दी जाती है। और साथ ही साथ यदि कोई मुंडन वगैरह आपके घर में होना वाला है, कोई बड़ा कार्यक्रम होने वाला है, जैसे कि कुछ लोग नए व्रत का प्रारंभ करते हैं। देखिए प्रारंभ तो हम सही समय पर कर लेते हैं, जैसे कि अक्सर 16 सोमवार के जो व्रत हम प्रारंभ करते हैं सावन से, उसका जो उद्यापन होता है वो इसी बीच पड़ता है, यानी कि कुछ लोगों का दिसंबर में ही पड़ता है। तो आपको 16 से लेकर 15 जनवरी तक उद्यापन नहीं करना है। आप व्रत अपने आगे बढ़ा सकते हैं, परंतु जो बड़े अनुष्ठान होते हैं वो इस बीच नहीं किए जाते। अब कुछ कमेंट्स ये भी आ रहे थे, दीदी क्या भूमि पूजन कर सकते हैं, नया प्लाट खरीद सकते हैं? तो ये भी कार्य देखिए इस बीच नहीं किया जाएगा। आप पहले बयाना वगैरह दे दीजिए, सोलह से लेकर पंद्रह जनवरी तक आप इन कार्यों को ना करें। अब कुछ रेंट के जो मकान होते हैं, जो लोग कई बार होता है परेशान होकर अपना घर खाली करने वाले हैं, तो देखिए भले ही हम घर खाली करने वाले हैं, नए घर हमारे लिए तो हमारे घर की तरह ही होता है, हम उसमें पूजन अर्चन करने के बाद ही प्रवेश करते हैं। तो हो सके तो इस बीच रेंट का यदि मकान है, हो सके तो बिल्कुल चेंज मत करिएगा। यदि चेंज करना ही चाह रहे हैं तो 16 तारीख से पहले पहले यानी 15 तारीख को वहाँ चले जाएं, कुछ कपड़े वगैरह रखाएं, कलश की स्थापना कराएं, पूजन अर्चन करके आ जाएं। 16 से लेकर 15 तारीख तक आप ये सारे काम प्लीज़ मत करिएगा। अब आती है सुहाग, क्योंकि शादियां चल रही होती हैं तो कुछ लोग सुहाग की चीज़ें खरीदते हैं। यदि आप कुछ विशेष कार्यक्रम के लिए कुछ सुहाग की चीज़ें खरीद रहे हैं तो पहले ही खरीद लीजिएगा। यदि रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए कुछ खरीद रहे हैं, जैसे कि घर का राशन वगैरह, कुछ रोज़ाना का आप सामान खरीदना चाहते हैं तो वो बिल्कुल खरीदिए, उसके लिए कोई मना ही नहीं है। और सोना चांदी गहने वगैरह जिन लोगों की शादियां हैं वो इस बीच ना खरीदें, आप पहले से एक दिन पहले खरीद लें या उनके पैसे आप पहले से दे दें, आप बाद में ला सकते हैं, इस तरह से आप कर सकते हैं। क्योंकि क्या है, देखिए जो खरमास होता है ना, उस मलमास की तरह ही माना जाता है, उसमें कोई भी शुभ धार्मिक कार्य नहीं किए जाते। अब कुछ कमेंट्स आ रहे थे, दीदी हमारे बच्चों का बर्थडे पड़ता है इस बीच तो हम क्या करें। तो देखिए बर्थडे वगैरह मनाइए, उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप नया ड्रेस खरीदना चाहते हैं तो पहले खरीद कर रख लीजिए, एक बार बच्चे को पहना कर देख लीजिए तो वो पुराना माना जाता है, कोरा कपड़ा बस नहीं पहना जाता इस बीच। तो जो भी है देखिए मैंने सारी चीज़ें आप लोग के साथ में शेयर करी हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग देखकर उन चीज़ों को पहले से पहले लाकर रख सकते हैं। और साथ ही साथ इस माह में कुछ विशेष रूप से आपको दान जरूर करना चाहिए। पहले ही मैंने आपको बताया ठंड से संबंधित चीज़ें आप दे सकते हैं। तिल का दान किया जाता है इस बीच, गुड़ का दान किया जाता है, पीले चंदन का दान किया जाता है इस माह में, और तुलसी की माला यदि आप दान कर सके तो बहुत अच्छी बात है। ठंड की वस्तुएं, चप्पल का ध्यान आप कर सकते हैं। नहीं ज़्यादा कुछ दान कर पा रहे हैं तो जो मोजे होते हैं वो भी ठंड में बहुत काम आते हैं, आप उनका दान कर सकते हैं। बहुत सारी देखिए चीज़ें होती हैं। और इस माह में तिल गुड़ का दान बहुत विशेष रूप से माना जाता है, तो आप वो दान ज़रूर करें। आप अन्न का दान भी कर सकते हैं, चावल अनाज वगैरह अपने अनुसार आप देख सकते हैं आप क्या दान करना चाहते हैं। परंतु श्री कृष्ण का माह है तो श्री कृष्ण का पूजन अर्चन करें, उनकी विशेष सेवा की जाती है इस माह में, तो वो ज़रूर करिएगा। और स्नान दान कर पाएँ तो बहुत अच्छी बात है। बाकी सारी विशेष रूप से जो जानकारी थी वो मैंने आप लोग के साथ में शेयर करी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो शिव भक्ति मार्ग को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता रानी दोस्तों।